नमस्कार दोस्तों उम्मीदें आप सब बहुत अच्छे हैं इस वीडियो में मैं रिव्यू देने वाली हूँ यगपपा हेटे जिसॉर्ट का जो की एक रिसॉर्ट है तामिलनारू के कोदाई कनल शहर में हम लोग यहाँ तीन गात के लिए रुके थे इस रिसॉर्ट का बुकिंग हमने मेकमाई ट्रीप के माध्यम से किया था अगर आप चाहें तो इसका बुकिंग दूसरे वेबसाइट से भी कर सकते हैं जैसे गौाई विबो, एगोडा बुकिंग से पहले आप अलग-अलग वेबसाइट से दाम कंपेर करके फिर बुक कीजिएगा अगर बुकिंगा रूम और बात्रूम साफ है अगर आप गारी लेकि हाप पड़ाना चाते हैं तो चीनता की कोई कारण नहीं है क्योंकि यहापर परियाप्ट पार्किंग की जगए उपलब्थ है यह रिसॉर्ट परियाटक स्थल, फोकर्स वाक और ब्राइन पाउक से 500 मिटर की दुड़ी पे है इस रिसॉर्ट से मुखे सरक तक 500 मिटर की एक खड़ी सरक है एजेड लोगों के लिए चलके उपर में रोड तक जाना मुश्किल होगा इस रिसॉर्ट से पहारो और कोदाई कनल शहर का खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है यह एक सबजी है जिसका नाम है स्क्वाश कोदाई कनल बस टैंट और मुख्य बजार यहां से एक किलमेटर के अंदर हैं अगर आपको आसपास घूमने के लिए गारी चाहिए तो डिसप्शन में जो पती नहीं दिये आप उनसे बात कर सकते हैं वो आपको गारी की विवस्ता करके देंगे यह हमारा रूम है यदि आप चाहे तो यहां बॉनफाइर भी कर सकते हैं यहां आपको कॉम्प्लिमेंटरी साउथी इंडिया नाश्ता मिलेगा रूम सर्विस अच्छा है अगर आप चाहे तो दोपहर और रात का खाना यह लोग आपको रूम में भी सर्व कर सकते हैं यहां का खाना टेस्टी था मेरा फेवरेट था चिकन सिक्स्टी फाइफ होटल के कर्मचारियों के बरताग अच्छे हैं मुझे इस रिसॉर्ट में रहकर अच्छा लगा यह रिव्यू मैंने अपने वेक्टिगत अनुभव पर दिया है उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगले वीडियो में हम कोदाई कानल शहर के अलग-अलग परियाटक स्थल घूमेंगे बाइबाइ फ्रेंड्स खुश रहिएगा और अपना ध्यान रखेगा